तो इस वीडियो में हम लोग angle of repose का derivation डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो समझ लीजिए कि angle of repose होता क्या है। तो ये एंगल होता है, आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा होगा एक एंगल बना हुआ है, ये आपका इंक्लाइंड सरफेस है, ये एक बॉडी रखी गई है जिसका मास है एम, ये एंगल थीटा है, ठीक है, और इसी एंगल को बोलते हैं angle of repose. ये कौन सा एंगल है इसके बारे में समझिए। ये जो एंगल है ये इतना एंगल है, ये ये एंगल है हॉरिजॉन्टल, मतलब ये जो आपका इंक्लाइंड सरफेस है और हॉरिजॉन्टल सरफेस, इसके बीच का एंगल है, ठीक है। और ये वैसा एंगल है जिसपे जो बॉडी है जस्ट स्लाइड करने वाली होती है, मतलब स्लाइड अभी करने नहीं लगेगी, बस स्टार्ट करना, मतलब स्लाइड करना स्टार्ट करेगी। तो ऐसे एंगल को क्या कहते हैं, angle of repose कहते हैं। तो अगर इसकी डेफिनेशन देखी जाए तो एंगल बिटवीन इंक्लाइंड प्लेन, ये आपका इंक्लाइंड प्लेन है और ये आपका हॉरिजॉन्टल हो गया, तो angle between inclined plane and horizontal at which the body start sliding, मतलब इस पॉइंट, मतलब इस एंगल पे बॉडी बस स्टार्ट होने वाली होगी, ठीक है। That angle is called angle of repose. अब देखिए इसका derivation कैसे करेंगे। derivation के लिए सिंपल सा काम करना है, आपको एक फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है। फ्री बॉडी डायग्राम किसका बनाएंगे, इसी बॉडी का बना देंगे। देखिए कैसे बनेगा। ये मान लीजिए आपकी बॉडी है, ये जो मास एम था बॉडी है। अब इस पर कितने कितने फोर्सेज लग रहे हैं पहले इसको देख लेते हैं। नीचे लग रहा होगा क्या, नीचे लग रहा होगा एम इंटू जी का फोर्स, एम जी फोर्स नीचे लग रहा है, तो एम जी फोर्स नीचे लग गया। इसके बाद अगर देखें आप तो बॉडी नीचे स्लाइड करने की कोशिश करेगी, इसलिए जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा वो किधर की ओर लगेगा, अपवर्ड डायरेक्शन, मतलब इस तरफ लगेगा, ठीक है। इंक्लाइंड प्लेन में अपवर्ड डायरेक्शन में आपका फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। ये आपका हो गया फ्रिक्शन फोर्स, इसको आप लोग एफ आर से रिप्रेजेंट कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए इसके बाद ये आपको जो एंगल दिखाई पड़ रहा था एंगल थीटा था, तो ये 90 डिग्री आपको एंगल दिख रहा होगा, तो ये वाला जो एंगल हो जाएगा ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा। ये जो छोटा एंगल है 90 माइनस थीटा हो गया। तो सबसे पहला काम ये करना है कि इस mg के दो कंपोनेंट डिवाइड करिए। पहला हो जाएगा इधर, इस साइड में आप देखेंगे पहला कंपोनेंट हो जाएगा, ठीक है, इसका नाम क्या हो जाएगा तो थीटा से पता चलेगा, और एक कंपोनेंट आ जाएगा इधर नीचे की ओर, ये डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये जो कंपोनेंट है इसके बारे में पहले जानेंगे। तो देखिए ये 90 हो गया, ये थीटा था आपका एंगल, तो ये वाला एंगल क्या था 90 माइनस थीटा था, तो ये एंगल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थीटा, ठीक है। तो ये छोटा सा जो एंगल आपको दिखाई पड़ रहा है ये क्या हो गया, थीटा हो गया। अब समझिए ये अगर mg है तो mg के थीटा, mg के साथ जो थीटा एंगल बनाता है वो क्या होता है, वो होता है mg cos theta. ये आपका mg cos theta हो गया। तो इधर वाला जो कंपोनेंट आ रहा है mg का, ये क्या हो जाएगा, mg sin theta हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कंपोनेंट में चीज़ों को ब्रेक कर लेंगे। अब कंपोनेंट में ब्रेक कर लिया, अब आप समझिए, अब यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा होगा एक mg cos theta इधर की ओर लग रहा है, तो ऊपर की ओर लग रहा होगा क्या, नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा, ठीक है। तो आप क्या कह सकते हैं, कंपोनेंट में ब्रेक भी कर लिया है। अब आप दोनों फोर्सेस को इक्वेट कर लीजिए। पहला force m g cos theta है और इसी डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में आपको दिखाई पड़ रहा है नॉर्मल लग रहा है, तो आप कह सकते हैं और इधर की ओर आप देख सकते हैं एम जी साइन थीटा लग रहा है और ऊपर की ओर क्या लग रहा है, एफ आर मतलब फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, ठीक है। अब बॉडी क्योंकि इक्विलिब्रियम में है, बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो क्या कह सकते हैं कि एम जी साइन थीटा, ठीक है, एम जी साइन थीटा किसके बराबर हो जाएगा, फ्रिक्शन फोर्स के बराबर हो जाएगा। फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला आपको पता होगा म्यू इंटू एन होता है, जहां पर एन नॉर्मल रिएक्शन होता है, ठीक है। तो ये एम जी साइन थीटा किसके बराबर आ गया, म्यू इंटू एन के बराबर आ गया, ठीक है। म्यू कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, याद रखिएगा, यहाँ का कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है, म्यू है। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन प्रॉपर्टी होती है सरफेस की, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं एम जी कॉस थीटा किसको इक्वेट कर रहा है, किसके साथ आ रहा है, किसको बैलेंस कर रहा है, एन को। तो दूसरी इक्वेशन आपकी बन जाएगी एम जी कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। ये आपकी इक्वेशन नंबर वन हो गई, ये आपकी इक्वेशन नंबर टू हो गई। इसके बाद क्या करना है, equation one divide by equation number two कर दीजिए, ठीक है। तो क्या बन जाएगा आपका, देखिए ये एम जी और ये एम जी कट जाएगा, sine theta upon cos theta क्या हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा। तो टेन थीटा जो है यहाँ पर आप देखेंगे एन और एन भी डिवाइड हो जाएगा, तो टेन थीटा किसके बराबर आ जाएगा, म्यू के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से आप थीटा निकाल सकते हैं, theta will be equal to tan inverse mu. तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, आसानी से angle of repose का derivation कर सकते हैं। तो फिलहाल आपको समझना मेन बस यही है कि नीचे की ओर क्या लगा, एम जी लगा, ठीक है। ये आपका एंगल थीटा था तो ये आपका एंगल बन जाएगा 90 माइनस थीटा, ठीक है। इसके बाद आप ये वाला कंपोनेंट आप लेके आएंगे, एक इधर कंपोनेंट लेके आएंगे जो ये वाला कंपोनेंट है, क्योंकि ये 90 माइनस थीटा है, ये एंगल थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला कंपोनेंट बन जाएगा एम जी कॉस थीटा, नीचे वाला कंपोनेंट बन जाएगा एम जी साइन थीटा, ठीक है। अब क्योंकि बॉडी नीचे स्लाइड होने की कोशिश करेगी तो ऊपर की डायरेक्शन में क्या लग जाएगा, म्यू इंटू एन लग जाएगा, मतलब फ्रिक्शन फोर्स लग जाएगा। फिर क्या किया, फ्रिक्शन फोर्स को हमने इक्वेट कर दिया एम जी साइन थीटा के साथ में। आप देख सकते हैं M G sine theta is equal to mu N. और आप देख सकते हैं दूसरी चीज़ कि जो एम जी कॉस थीटा था ये इक्वेट हो जाएगा किसके साथ में, नॉर्मल रिएक्शन के साथ में, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा पूरा derivation हो जाएगा, ठीक है। फिर दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देंगे, tan theta is equal to mu आ जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स म्यू, ठीक है। तो इसमें हमारा angle of repose का फॉर्मूला होता है टेन इनवर्स म्यू, ठीक है। अब इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें देखिए कहा गया है coefficient of friction is one upon root three. आपको कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे दिया जाएगा क्वेश्चन में वन अपॉन रूट थ्री या कोई भी कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे दिया जाएगा। फिर आपसे कहा जाएगा बताइए angle of repose क्या होता है, तो आपको सिंपल सा काम करना है। सबसे पहले आप रख देंगे टेन थीटा बराबर म्यू, ठीक है। अब यहाँ क्या हो जाएगा, टेन थीटा म्यू क्या है आपका angle of coefficient of friction है, ये वन अपॉन रूट थ्री दिया हुआ है, ठीक है। अब आप समझिए कि टेन थीटा की वैल्यू वन अपॉन रूट थ्री कब होती है, तो ये होती है थर्टी डिग्री पे, तो वन अपॉन रूट थ्री को आप लिख सकते हैं टेन ऑफ थर्टी डिग्री। क्या लिख सकते हैं, टेन ऑफ थर्टी डिग्री। तो ये हो जाएगा टेन थीटा बराबर टेन थर्टी, तो यहाँ पर थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी डिग्री आ जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो ये हमारा एक और derivation था, इसके बाद बाकी derivations भी आपके सामने आते रहेंगे बहुत ही जल्द वीडियो के फॉर्म में।